तुम्हारा फोन बहुत गंदा लैग करता है और दो चार मैचेस के बाद तुम्हारा फोन बहुत ज़्यादा हिट हो जाता है और तुम्हारा बजट भाई बीस हज़ार के अंदर है, तो भाई तुम बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
तो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तुम्हें मैं अपना कंडीशन बता देता हूं कि जब मैं फ़ोन परचेस किया उससे पहले मेरा कंडीशन क्या था। तो भाई उससे पहले मैं तुम्हें अपने बारे में बता दूं।
तो मैं भी पहले सैमसंग का फ़ोन यूज़ करता था जिसका रैम दो जी बी था। इसके बाद मैंने भाई रियलमी का फ़ोन यूज़ किया जिसका रैम फोर जी बी था। अभी उस फ़ोन का एक्सपीरियंस मैं क्या ही बताऊं।
रोज आते हैं इस उम्मीद पे आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं।
भाई आफ्टर दो चार मैचेस के बाद फ़ोन बहुत गंदा लैग करता था, हिट हो जाता था। अगर किसी का कॉल आता था तो भाई प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम, भाई बहुत जल्दी लैग करना स्टार्ट हो जाता था।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
और भाई जब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता था तो भाई एकदम ओ पी वाला गंदा लैग करता था फोन। मैं क्या ही बताऊं उस चीज के बारे में। अगर तुम्हारे साथ भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम है तो भाई वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, तुम्हारे लिए वरदान है ये वीडियो।
ठीक है।
इसके बाद भाई मैं ढूंढने निकला, यूट्यूब सर्च किया, क्रोम सर्च किया, बहुत सारे वीडियो देखे और मेरा बजट भाई बीस हजार के अंदर में था। अगर आपका बजट भी बीस हजार के अंदर में है तो भाई वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो पूरा देखना।
और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
तो भाई बहुत ढूंढने के बाद और मेरे रेंज के अंदर में मैंने एक फोन देखा, poco x three Pro। भाई बहुत ही ओ पी लेवल का फोन है, गेमिंग के लिए भाई बेस्ट ऑप्शन है। अभी भाई poco x three Pro के बारे में मैं तुम्हें क्या ही बताऊं। भाई इसके डिस्प्ले को गोरिल्ला ग्लास सिक्स का प्रोटेक्शन मिलता है। और भाई इसके डिस्प्ले के बारे में मैं तुम्हें क्या ही बताऊं, six point six seven inches, इस पे गेम तुम बिल्कुल आराम से बड़े स्क्रीन में खेल सकते हो और भाई पॉर्न का भी मजा बड़े स्क्रीन में ले सकते हो।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
Then भाई बात करते हैं इसके प्रोसेसर का। भाई इसमें processor Qualcomm Snapdragon eight sixty processor लगा हुआ है जो B G M I, free fire जैसे गेमों के लिए पावरफुल है, जबरदस्त है। भाई poco ने इसको फोर वेरिएंट में निकाला हुआ है। पहला है सिक्स एक सौ अट्ठाईस जी बी, दूसरा है छह दो सौ छप्पन जी बी एंड तीसरा भाई आठ एक सौ अट्ठाईस जी बी है और चौथा आठ दो सौ छप्पन जी बी है। और सबसे अच्छी चीज इसकी बैटरी इक्यावन सौ साठ एम एच की बैटरी है जो बहुत जबरदस्त है, जो फास्ट चार्जिंग तैंतीस वोल्ट को सपोर्ट करती है। और भाई हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में ये फोन ओनली सिक्सटी मिनट लेती है। तो भाई अगर तुम्हें ये poco x three Pro अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में डेफिनेटली बताना कि किस किस के पास poco x three Pro है। तो भाई लोग आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।